आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि Larva of jellyfish या Aurelia is, यानी जेलीफिश जिसको हम Aurelia के नाम से जानते हैं उसका लार्वा होता है वो कौन सा होता है। ठीक है, तो हमें पता है कि जो Aurelia यानी जो जेलीफिश होती है उसका लार्वा कौन सा होता है, प्लैनुला लार्वा। हम यहाँ लिख देंगे प्लैनुला लार्वा जो है वो किसका लार्वल फॉर्म है, Aurelia यानी जेलीफिश का। ठीक है, ये जो लार्वा होता है यानी ये जो प्लैनुला लार्वा है ये कैसा होता है, फ्रीली स्विमिंग होता है। ठीक है, फ्री स्विमिंग होता है और फ्लैट होता है। ठीक है, हम यहाँ लिख देंगे बॉडी कैसी होती है, फ्लैटेंड होती है और, और क्या होता है, सीलिएटेड होता है। यानी जो प्लैनुला लार्वा होता है Aurelia यानी जेलीफिश का, हम यहाँ लिख देंगे जेलीफिश का जो लार्वा होता है प्लैनुला, ये कैसा होता है, first of all free swimming होता है, फ्लैटेंड होता है और सीलिएटेड होता है। तो बेसिकली हमने देखा कि Aurelia यानी जेलीफिश का लार्वा कौन सा होता है, प्लैनुला लार्वा। ठीक है, तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होता है, option A planula. Option B जो है वो है पॉलिप, जो कि इनकरेक्ट है, क्योंकि जो पॉलिप होता है वो हमें पता है क्या है, एक लाइफ स्टेज है। वैसे ही वैसे जो मेड्यूसा है वो भी क्या है, एक लाइफ स्टेज है। तो मेड्यूसा भी इनकरेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि ये दोनों क्या है, सीलेंट्रेट्स यानी निडेरियंस के अंदर क्या है, एक लाइफ स्टेज है। ठीक है, नेक्स्ट है ब्लास्टुला, जो कि हमारा फिर से इनकरेक्ट ऑप्शन है। तो हमारा कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, option A, that is planula.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।